हेलो फ्रेंड्स, मैं ज्योति हूँ और आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल Exam Here पे स्वागत है। फ्रेंड्स, हम IGNOU MA political science second year की जो बुक है MPSC 1 Bharat aur vishv India and the world, इस बुक को जो है कवर कर रहे थे। तो इस बुक के जो तीन चैप्टर है वो मैंने आपको कवर करवा दिया है। अगर आपने मेरी उन वीडियोस को नहीं देखा है तो उनके जो लिंक है वो मैंने अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहाँ से मेरी उन वीडियोस को देख सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम फोर्थ चैप्टर के बारे में बात करेंगे जो हमारा है भारतीय विदेश नीति के निर्णय लेने वाले निकाय, मतलब वो निकाय जो भारतीय विदेश नीति के निर्माण से रिलेटेड जो है निर्णय लेते हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। और वो निकाय हमारे कौन-कौन से हैं, वो है VIDESH MANTRALAYA, राष्ट्रीय SURAKSHA PARISHAD, प्रधानमंत्री कार्यालय, संसद और संसदीय समितियाँ। ठीक है, तो आज की वीडियो में आज हम VIDESH MANTRALAYA के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं हम आज की अपनी ये वीडियो। तो गाइस, हम सबको पता है जैसे आज़ादी के बाद भारत में संसदीय लोकतांत्रिक प्रणाली को अपनाया गया है और इसी लोकतांत्रिक प्रणाली के अंतर्गत ही भारतीय विदेश नीति का जो है निर्धारण और क्रियान्वयन होता है। भारत में VIDESH NITI ka NIRMAN किसी एक व्यक्ति द्वारा नहीं बल्कि विभिन्न निकाय और व्यक्तियों की सहभागिता के आधार पर जो है लिए जाने की परंपरा है। जो भारत की विदेश नीति है इसका निर्माण जो है कोई एक व्यक्ति, कोई सिंगल व्यक्ति नहीं लेता, बल्कि विदेश नीति के निर्माण के लिए जो विभिन्न निकाय बने हुए हैं, ठीक है, वो निकाय और बहुत सारे जो व्यक्ति होते हैं, जो हमारे नेतागण होते हैं, वो सारे मिलकर जो है सहभागिता के आधार पर विचार विमर्श कर कर ही विदेश नीति के, अ, निर-, अ, निर्माण से संबंधित जो है निर्णय लेते हैं। VIDESH नीति के निर्माण और क्रियान्वयन में प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में मंत्री परिषद के द्वारा निश्चित और अंतिम निर्णय लिया जाता है। तो अंतिम निर्णय जो है प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में कौन लेता है, मंत्री परिषद लेती है। मंत्री परिषद के अंतर्गत जो है एक छोटी सी निकाय जिसे हम कैबिनेट बोलते हैं वो होती है। इसके अंदर जो कैबिनेट है इसमें जो है बहुत सारे सदस्य होते हैं, ठीक है, इसीलिए ये जो कैबिनेट होती है ये कैबिनेट सोच समझकर जो है अपना निर्णय लेती है।
कैबिनेट की एक उप समिति होती है जिसे कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी कहा जाता है। जो ये कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी है, इसका दायरा जो है बहुत बड़ा होता है। ये समिति विदेश नीति के निर्माण और निर्धारण और सुरक्षा संबंधी विषयों पर जो राष्ट्र को प्रभावित करते हैं, सोच समझकर निर्णय लेते हैं। ये जो कमेटी ऑन सिक्योरिटी होती है, ठीक है, तो ये जो समिति है ये क्या करती है, ये जो है जो राष्ट्र की सुरक्षा है इससे संबंधित जो नीति होती है या फिर ऐसा कोई निर्णय जो राष्ट्र हित को प्रभावित कर सकती है, ऐसे संबंधित विषयों पर जो निर्णय है वो सोच समझ कर लेती है। इस चीज़ से स्पष्ट होता है कि सरकार के अंदर ये जो कमेटी है इसके अंदर जो कैबिनेट मंत्रालय है, जो कैबिनेट है, इसके अंदर जो सुरक्षा संबंधी कैबिनेट की जो समिति है यही विशेष रूप से वैदेशिक नीति और भारत की सुरक्षा संबंधी विषयों पर अंतिम निर्णय लेती है और उसे क्रियान्वित भी करती है। देश की विदेश नीति राष्ट्र के संसाधन और लक्ष्यों का सम्मिश्रित तत्व होती है, जिसके अंतर्गत राष्ट्र हित की प्रधानता होती है। कोई भी या फिर किसी भी देश की जो सरकार है वो अपनी विदेश नीति का जो निर्धारण है किस आधार पर करते हैं, अपनी विदेश नीति का निर्धारण राष्ट्र हित के आधार पर करते हैं। ठीक है, किसी भी राष्ट्र के लिए अपने राष्ट्र का जो हित है वो सबसे पहले होता है। वैदेशिक नीति राष्ट्रीय हित की पूर्ति का एक समाधान है। जो हमारे राष्ट्रीय हित है उसको पूरा करने के लिए ही जो है विदेश नीति का निर्माण किया जाता है। इससे स्पष्ट होता है कि राष्ट्र लक्ष्यों और इसके संसाधन के बीच आपसी सहयोग के द्वारा कोई निर्णय लिया जाता है जो राष्ट्र हित के अनुकूल हो। इसका मतलब क्या है कि जो राष्ट्र है उसका लक्ष्य क्या होता है, अपने राष्ट्रीय हित को पूरा करना। ठीक है, तो अपना जो लक्ष्य होता है किसी देश का, उस लक्ष्य और संसाधन के बीच जो है सहयोग स्थापित करके कोई निर्णय लिया जाता है और वो निर्णय जो है राष्ट्रहित के अनुकूल होना चाहिए। यह कार्य विदेश विभाग के नीति निर्माता द्वारा किया जाता है। ठीक है, विदेश नीति निर्माण का कार्य जो भारत का जो विदेश विभाग है इसके द्वारा लिया जाता है। अगर हम सामान्य भाषा में बात करें तो हम कह सकते हैं कि किसी भी देश की विदेश नीति विभिन्न देशों के साथ व्यवहार करने की एक प्रणाली है। विदेश नीति क्या होती है, जो अपने देश के अलावा बाहर के जो विश्व के जो अन्य और भी देश है उनके साथ व्यवहार करने की एक प्रणाली है, जिसके माध्यम से कोई भी देश अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में अन्य देशों के साथ व्यवहार और संबंध स्थापित करता है। और मॉडल्स की, ठीक है, इन्होंने विदेश नीति से रिलेटेड जो है अपनी परिभाषा दी है, जो मॉडल्स की है। इनके अनुसार विदेश नीति क्या होती है? इनके अनुसार विदेश नीति वैसी गतिविधियाँ हैं जो विभिन्न समुदाय के द्वारा अन्य राज्य के व्यवहार को परिवर्तित करने के लिए तथा उसके अंतर्गत अपनी क्रिया और व्यवहार को अंतर्राष्ट्रीय वातावरण में संयोजित करती है। इससे स्पष्ट होता है कि अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में राज्यों के व्यवहार को परिवर्तित करने पर बल दिया जाता है। ठीक है, क्या किया जाता है अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में जो राज्य है, मतलब जो अन्य देश है, अगर हम अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर राज्य की बात करते हैं तो इसका मतलब ऐसे राज्य नहीं होते जैसे इंडिया में ट्वेंटी थ्री स्टेट हो गया, ऐसे नहीं होता। इंटरनेशनल लेवल पर अगर हम स्टेट बोलते हैं तो इसका मतलब देश होता है। ठीक है, तो अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में जो राज्य है इसके व्यवहार को परिवर्तित जो है करने पर बल दिया जाता है। वैदेशिक नीति के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय व्यवहार को वाद विवाद और विचार विमर्श के बल, विचार विमर्श में बदला जाए, जिससे राष्ट्रीय सुरक्षा को महत्व। तो क्या किया जाता है अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर जो वाद विवाद होता है उसको, मतलब कोई प्रॉब्लम हो जाती है, कोई वाद विवाद हो जाता है तो उसको विचार विमर्श, ठीक है, विचार विमर्श द्वारा जो है सॉल्यूशन निकालने का उसका कोशिश किया जाता है, जिस जिससे राष्ट्र सुरक्षा को महत्व मिले, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय जगत में वैदेशिक नीति का मूल आधार राष्ट्रीय सुरक्षा और राष्ट्रीय हित की पूर्ति है। जैसा कि मैंने आप सबको पहले ही बता दिया था कि अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर कोई देश जो है सबसे पहले अपने राष्ट्रीय हित को देखता है और उसी को देखते हुए जो है अपनी विदेश नीति का निर्धारण करता है। भारतीय विदेश नीति का निर्धारण सामान्य रूप से हमारे राजनीतिक नेतृत्व करते हैं, पर यह बात भी निश्चित है कि विदेश नीति के निर्धारण में सरकार की विभिन्न संस्था और संगठन का सहयोग भी व्यापक रूप से होता है। विदेश नीति के निर्माण में VIDESH MANTRALAYA महत्वपूर्ण इकाई होती है और इस इकाई को विभिन्न निकाय भी सहयोग देते हैं। जो हमारी विदेश नीति है उसका निर्माण जो है VIDESH MANTRALAYA द्वारा किया जाता है, पर हमारे जो VIDESH MANTRALAYA हैं इसका जो सहयोग है वो देश के विभिन्न निकाय है जो वो देते हैं। और इसमें प्रधानमंत्री जो है सर्वोपरि होते हैं, जो मंत्रिपरिषद और विदेश विभाग के सहयोग से कोई भी निर्णय जो है लेते हैं। अब हम VIDESH MANTRALAYA, जो भारत की जो विदेश नीति है इसके निर्माण में VIDESH MANTRALAYA की क्या भूमिका होती है इसको देखेंगे। किसी भी देश की विदेश नीति का निर्धारण करना बहुत कठिन काम होता है। विदेश नीति आंतरिक नीति जैसा नहीं होता, ठीक है। किसी भी देश की जो घरेलू नीति होती है, देश के अंदर सरकार द्वारा जो नीतियाँ बनाई जाती है, विदेश नीति उन नीतियों से बिल्कुल अलग होती है।
आंतरिक नीति में अगर कोई समस्या उत्पन्न हो जाती है, अगर देश के अंदर ही कोई प्रॉब्लम होती है, एग्जाम्पल के लिए हम कानूनी व्यवस्था के बारे में बात कर सकते हैं या मूल्य वृद्धि की समस्या की बात कर सकते हैं, तो उसका सॉल्यूशन जो है बहुत इजीली गवर्नमेंट जो है निकाल लेती है। अगर कानून से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो डीएम या एसपी जो है मिलकर इन प्रॉब्लम का जो सॉल्यूशन है वो निकाल लेते हैं। और अगर मूल्य वृद्धि होने पर अगर किसी वस्तु का मूल्य वृद्धि हो जाता है, कीमत बढ़ जाती है, तो उसको नियंत्रित करने के लिए जो सरकार है उस वस्तु को व्यापक मात्रा में खरीद लेती है और कम दाम पर जो है उसको बेचना शुरू कर देती है, जिससे जो मूल्य वृद्धि है वो रुक जाती है। पर वैदेशिक नीति के निर्माण में जो है ऐसा नहीं होता। इसके लिए विदेश नीति के संबंध में जो है, विदेश नीति के निर्माण के लिए हमें इसके संबंध में विस्तृत ज्ञान, व्यवहार और अनुभव की ज़रूरत होती है, क्योंकि विदेश नीति का संबंध जो है अपने देश से ना होकर किसी दूसरे देश से होता है, जिसके व्यवहार का नियंत्रण अपने देश के बस में नहीं होता है। इसके संबंध में सबसे पहले ये सोचना पड़ता है कि किसी भी देश के साथ बात करने से पहले या फिर कोई विचार विमर्श करने से पहले जो है उचित माहौल है या नहीं, या बात करने का उचित अवसर आया है या नहीं, इस चीज़ को जो है ध्यान में रखना पड़ता है। अगर किसी अन्य देश के साथ, किसी अन्य देश के नेता के साथ बात कर, बातचीत करने का अगर अच्छा रिज़ल्ट नहीं आता तो उनसे बात करने का कोई मतलब नहीं होता। इसीलिए किसी भी अन्य देश के साथ जो है संबंध स्थापित करने से पहले या किसी टॉपिक पर बात करने से पहले जो है अवसर खोजना पड़ता है। जैसे ही सही अवसर आता है उसी अवसर पर जो है बात करना पड़ता है। अगर हम एग्ज़ाम्पल के लिए बात करें पाकिस्तान की, तो हम कह सकते हैं कि अगर आतंकवाद को रोकने के लिए हमें पाकिस्तान से बात करना है तो हमें पाकिस्तान के साथ अवसर, माहौल और पाकिस्तान के व्यवहार को देखते हुए उससे बात करनी होगी, ताकि उस बातचीत का जो है उचित परिणाम निकले, और इसके लिए धैर्य की ज़रूरत होती है। भारत सरकार के VIDESH MANTRALAYA के अंतर्गत वैदेशिक क्षेत्र में विशेष ज्ञान और विवेक से संपन्न लोग होते हैं। जो VIDESH MANTRALAYA है इसके अंतर्गत जो है विशेषज्ञ जो है विशेषज्ञ होते हैं और बहुत ही विवेक संपन्न लोग होते हैं, जो हर समय माहौल के अनुसार, जब जैसा माहौल है उसके अनुसार जो है उत्तर देने की क्षमता रखते हैं। इसीलिए VIDESH MANTRALAYA में विशेषज्ञ का भंडार होता है और VIDESH MANTRALAYA विदेश मंत्री के निर्देश के अनुसार ही काम करता है। VIDESH MANTRALAYA राजनीतिक व्यक्ति होता है। जो विदेश मंत्री होता है वो एक राजनीतिक व्यक्ति होता है और कैबिनेट का सदस्य भी होता है, पर वैदेशिक क्षेत्र में उसका ज्ञान विशेषज्ञ की भांति नहीं होता। ठीक है, जो विदेश मंत्री होता है उसके पास जो है कोई स्पेशल जो है वैदेशिक नीति की कोई नॉलेज नहीं होती। वह VIDESH MANTRALAYA में जितने अधिकारी नियुक्त होते हैं, ठीक है, जो रेगुलर वहाँ पर काम करते हैं, उनसे जो है ज्ञान प्राप्त करते हैं और विदेश नीति के संचालन में प्रधानमंत्री की उपस्थिति में कैबिनेट की स्वीकृति लेने के बाद ही जो है कोई कदम आगे बढ़ाते हैं। VIDESH MANTRALAYA के अंतर्गत सामान्यतः आईएफएस अर्थात भारतीय विदेश सेवा के अधिकारी होते हैं, जो संघ लोक सेवा आयोग के द्वारा प्रतियोगिता परीक्षा के आधार पर चयनित होते हैं। ठीक है, जो आईएफएस के जो अधिकारी होते हैं जिनका जो है यूपीएससी के थ्रू एग्ज़ाम होता है और उसके द्वारा जो है वो सेलेक्ट होते हैं, तो उन्हीं को इसमें नियुक्त किया जाता है। VIDESH MANTRALAYA में अति वरिष्ठ और वैदेशिक ज्ञान से संपन्न व्यक्तिगण होते हैं। VIDESH MANTRALAYA में जितने भी लोग होते हैं वो बहुत एक्सपीरियंस्ड होते हैं और अपने अपने क्षेत्र में जो है जो है वो विशेषज्ञ होते हैं। इसके अंतर्गत शीर्ष पर अनुभवी और वरिष्ठ व्यक्ति होते हैं जो मंत्रालय के अध्यक्ष और विदेश मंत्री का मुख्य परामर्शदाता होते हैं। वह समय समय पर विदेश मंत्री को परामर्श देते हैं। जो VIDESH MANTRALAYA है इसमें जो है बहुत एक्सपीरियंस्ड लोग होते हैं, बहुत वरिष्ठ लोग होते हैं, जो कि विदेश मंत्री को विदेश नीति के निर्धारण करते समय जो है अपना परामर्श देते हैं। विदेश सचिव जो होते हैं उनकी सहायता के लिए मंत्रालय में अन्य दो वरिष्ठ अधिकारी विदेश पूर्व और पश्चिम के नाम से जो है नियुक्त होते हैं। ये दोनों अधिकारी सचिव की जो है सहायता करते हैं। विदेश सचिव बहुत ही वरिष्ठ और योग्य व्यक्ति होता है जो अपने विशिष्ट अनुभव के आधार पर काम करता है। विदेश सचिव की सहायता के लिए तीन अतिरिक्त सचिव होते हैं जिन्हें एडिशनल सिक्योरिटी जो है सेक्रेटरी कहा जाता है। VIDESH MANTRALAYA सामान्यतः 24 प्रभागों में बटा होता है। हर प्रभाग का जो है अपना अपना काम होता है और हर प्रभाग का एक संयुक्त सचिव होता है जो कि अपना जो काम है मतलब अपना जो प्रमुख प्रभाग का काम है उसको देखता है। भारतीय VIDESH MANTRALAYA में जो है 12 प्रादेशिक विभाग भी होते हैं जो प्रादेशिक स्तर पर संबंधित कार्यों का निरीक्षण करते हैं। अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो ये जो प्रभाग है, 12 प्रादेशिक जो प्रभाग है ये America, Latin America, Canada, Caribbean देश, खाड़ी देश, पूर्वी एशिया के देशों के संबंध में जो है विस्तृत जानकारी इकट्ठा करते हैं और इस समूह के देशों के संबंध में सरकार को समय-समय पर जो है परामर्श देते रहते हैं।
इस समूह के देशों का काम एक प्रभाग संभालता है और इन प्रभागों की संख्या ग्यारह है, जो विभिन्न क्षेत्रों में अपने काम का जो है संपादन करते हैं। भारतीय VIDESH MANTRALAYA के आंतरिक कार्यों के संपादन के लिए, मतलब जो VIDESH MANTRALAYA है इसके अंदर भी तो काम होता होगा, तो इसके आंतरिक कार्यों का संपादन करने के लिए एक प्रशासनिक विभाग भी होता है, जिसका काम क्या होता है, जिसका काम प्रशासनिक कार्य संबंधी प्रशासन से रिलेटेड जो भी कार्य होता है उसको करना होता है। नीति निर्माण के संबंध में विभिन्न प्रभागों के संबंध में विस्तृत ज्ञान की जरूरत होती है। विदेश नीति के निर्माण के लिए जितने भी VIDESH MANTRALAYA के प्रभाग है, इसके संबंध में जो है किसी भी व्यक्ति को जो है विस्तृत ज्ञान की जो है आवश्यकता पड़ती है। भारतीय विदेशी विभाग के अंतर्गत स्टार्टिंग जब इसका जो है स्टार्ट हुआ था, तब इसके अंतर्गत जो है नीति के नियोजन, अनुसंधान, आकस्मिक घटना का निराकरण और विशेष ज्ञान की प्राप्ति के लिए किसी विशेष प्रभाग का निर्माण जो है नहीं किया गया था। केवल एक ही प्रभाग था, वो था ऐतिहासिक प्रभाग, जो किसी भी देश की ऐतिहासिक घटना, विवरण और किसी भी प्रकार की सूचना जो है उपलब्ध कराता था। पर धीरे धीरे टाइम जैसे जैसे बीतता गया वैसे वैसे इन प्रभागों की जो संख्या है इसमें बढ़ोतरी होती गई। उन्नीस सौ बासठ के अक्टूबर में भारत सरकार ने चीनी आक्रमण, जब भारत पर चाइना ने जो है आक्रमण किया था, इस आक्रमण से जो है अनुभव प्राप्त करके भारत ने योजना और अनुसंधान प्रभाग की जो है स्थापना की थी। जब आक्रमण हुआ तब विदेशी प्रभाग के पास जो है विवादित सीमावर्ती इलाका, मतलब जिस सीमावर्ती इलाके में विवाद हुआ था उसके विषय में जो है हमारे विदेशी विभाग के पास कोई विशेष जानकारी नहीं थी। इस कमी को पूरा करने के लिए उन्नीस सौ तिरसठ में नेहरू जी ने पूर्वी एशिया अनुसंधान और समन्वय प्रभाग की जो है स्थापना की थी। शुरू में इसका कार्य क्षेत्र चीन की समस्या से संबंधित मामलों का अनुसंधान करना था, पर नेहरू की मौत के बाद जब लाल बहादुर शास्त्री जी प्रधानमंत्री बने तो उन्होंने योजना और अनुसंधान प्रभाग की स्थापना की, जिसे करंट रिसर्च डिवीजन के नाम से भी जाना जाता है। ये प्रभाग विस्तृत आधार वाला होने के कारण समसामयिक विषयों का विस्तृत रूप से अनुसंधान करता है। उन्नीस सौ छियासठ में इसका नाम बदलकर नीति नियोजन और समीक्षा समिति रखा गया और बाद में इसे अलग-अलग कर नीति नियोजन और समीक्षा प्रभाग के रूप में जो है स्थापित किया गया।
इस प्रभाग का उपयोग वास्तविक रूप से जो है इंदिरा गांधी और राजीव गांधी ने किया था। वर्तमान समय में VIDESH MANTRALAYA के अंतर्गत पॉलिसी प्लानिंग और रिसर्च डिवीज़न है। और इस प्रभाग का जो मुख्य उद्देश्य है वो क्या है, अनुभवी और जो विवेकशील अधिकारी है उनके द्वारा नीतियों का निर्माण और नीतियों के संबंध में पूर्व अनुमान लगाना है। नियमित रूप से काम करने वाले जो पदाधिकारी होते हैं उनको जो है इस प्रभाग में स्थान दिया जाता है। विदेश विभाग की यह खासियत है कि यह अपने अनुभव प्राप्त और योग्य आईएफएस के जो अधिकारी होते हैं इनको ही विभिन्न देशों की राजधानी में, राजधानी के जो दूतावास होते हैं, ठीक है, राजधानी में अपने जो दूतावास होते हैं उसमें भेजते हैं। और ये पदाधिकारी क्या करते हैं, ये पदाधिकारी दूतावास के अंतर्गत विभिन्न कार्यों का जो काम होते हैं उनका संपादन करते हैं। कार्यों के संपादन में इनका मुख्य उद्देश्य होता है कि जिस देश में वे रह रहे हैं, मतलब भारतीय जो भारतीय VIDESH MANTRALAYA है, जिन लोगों को राजदूत बनाकर अन्य देशों में भारत के स्थित जो दूतावास है उसमें भेजा गया है, तो वो पदाधिकारी जिस देश में गए हैं उस देश की जो जानकारी है, ठीक है, या राजनीति से संबंधित जो गतिविधि है, सूचनाएं हैं, उसको इकट्ठा करते हैं। आंकड़े इकट्ठा करके जो विकास है उससे संबंधित आंकड़े इकट्ठा करके इसकी जो सूचना है वो अपने देश की सरकार को देती है। विभिन्न देश में अवस्थित दूतावास के अंतर्गत काम करने वाले राजनयिक लोग, विभिन्न देशों में जो हमारे दूतावास है और जो राजदूत है वो क्या करते हैं, सामान्य लोगों से जो है खुले तौर पर विभिन्न प्रकार की सूचना तो एकत्रित करते ही हैं, साथ में जो सूचना अन्य प्रकार की जो सूचनाएं हैं वो दूतावास के कर्मचारी द्वारा जो है एकत्रित भी करते हैं। इस प्रकार की सूचना को इंटेलिजेंस भी कहा जाता है। ये सूचना किसी भी देश की जो विदेश नीति होती है उसके निर्धारण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। हेलो फ्रेंड्स, मैं ज्योति हूँ और आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल EXAM Here पे स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, हम जो है MPSC 1 India and the world, Bharat aur vishv, IGNOU MA second year political science की जो बुक है इस बुक को कवर कर रहे थे और इस बुक के तीन चैप्टर को मैंने जो है आपके लिए कवर कर दिया है। और हम जो है आज इस बुक का फोर्थ चैप्टर भारत की विदेश नीति के निर्णय लेने वाले निकाय, इस चैप्टर के बारे में बात करेंगे। इस चैप्टर का जो फर्स्ट पार्ट है वो जो है मैंने आपके लिए अपलोड कर दिया है। अगर आप लोगों ने मेरी उस वीडियो को नहीं देखा है तो उसके लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहाँ से मेरी उस वीडियो को देख सकते हैं। आप पहले उस वीडियो को देखिएगा फिर इसको देखिएगा, तो जो पूरा चैप्टर है आपका अच्छे से कवर हो जाएगा, चीज़ें आपको अच्छे से जो है क्लियर हो जाएंगी। कल की वीडियो में हमने भारत की विदेश नीति के निर्माण में जो VIDESH MANTRALAYA है इसकी भूमिका के बारे में बात की थी। आज हम जो SURAKSHA PARISHAD है, राष्ट्रीय SURAKSHA PARISHAD है भारत की, इसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं हम आज की अपनी ये वीडियो। तो आज का हमारा टॉपिक है राष्ट्रीय SURAKSHA PARISHAD। भारत की विदेश नीति की ये समस्या रही है कि विदेश मंत्री का समय सामान्यतः संसद में ही उत्तर देने में चला जाता है, इसीलिए वह विस्तृत कार्यों का संपादन नहीं कर पाते। जैसा कि हम सबको पता है कि भारत में जो है संसदीय लोकतंत्रीय प्रणाली को अपनाया गया है और जो संसद है उसमें प्रश्नकाल चलता है, जिसमें जो है विपक्ष के जो नेता होते हैं वो हमारे जो मंत्रीगण होते हैं उससे क्वेश्चन आंसर करते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या कहा गया है कि जो हमारे विदेश मंत्री होते हैं उनका जो मोस्टली जो टाइम है संसद में जो क्वेश्चन आंसर किया जाता है उसका उत्तर देने में ही चला जाता है, जिसकी वजह से जो है वो अपने कार्य का संपादन अच्छे से नहीं कर पाते। जो हमारे विदेश मंत्री थे दिनेश सिंह, जो कि कांग्रेस के टाइम पे थे, इन्होंने इस प्रकार के विचार जो है कई बार जो है व्यक्त किया था। इस तरह की के बातें जो है जो दिनेश सिंह हैं इन्होंने कई बार किया था। पर भारतीय लोकतंत्र में संसदीय सदस्यों द्वारा पूछे गए प्रश्नों का उत्तर देना ज़रूरी होता है। मंत्रियों के साथ ये भी समस्या है कि वे विदेश विभाग के विशेषज्ञ नहीं होते, जिस कारण उत्तर देने में गड़बड़ी की संभावना होती है। जो हमारे नेतागण होते हैं वो जो है किसी भी विषय में विशेषज्ञ नहीं होते। जो हमारे विदेश मंत्री होते हैं वो इस जो फील्ड है इसमें उतने विशेषज्ञ नहीं होते हैं, जिस वजह से उत्तर देते देते टाइम जो है जो प्रॉब्लम है या फिर जो गड़बड़ी है इसकी संभावना बनी होती है। ऐसी गलती ना हो इसके लिए विदेश मंत्रियों को अपने विभाग के अंतर्गत विशेषज्ञों की बातों को गौर से सुनना चाहिए। ऐसी गलती ना हो इसके लिए जो विदेश मंत्री होते हैं उनको जो उनके पास जो VIDESH MANTRALAYA का विभाग है, इस विभाग के अंदर जो है बहुत सारे विशेषज्ञ होते हैं जो अपने फील्ड में जो है हर चीज़ के लिए जो है विशेष अज्ञता की जो भूमिका है वो रखते हैं। तो उन सारे लोगों की बातों को जो है विदेश मंत्री को अच्छे से गौर से सुनना चाहिए और उनके द्वारा व्यक्त किए गए विचार की उपेक्षा नहीं करनी चाहिए। राष्ट्रीय SURAKSHA PARISHAD राष्ट्रीय सुरक्षा के विषय में व्यापक रूप से जो है प्रभाव डालती है, इसीलिए मंत्रीगण उनके प्र, उनके परामर्श के आधार पर ही काम करते हैं। परंतु नेहरू जी, जो नेहरू जी थे हमारे भारत के पहले प्रधानमंत्री, इनके साथ ऐसा नहीं था। उनका जो व्यक्तित्व है वो बहुत शक्तिशाली था। तो उन्होंने अपने व्यक्तित्व के आधार पर ही राष्ट्रीय SURAKSHA PARISHAD की अपेक्षा विश्वसनीय लोगों से परामर्श लेने की परंपरा जो है डाली थी। जो नेहरू जी थे वो अपने विश्वसनीय लोगों से ही विदेशी मामले में या फिर सुरक्षा के मामले में जो है परामर्श लिया करते थे। ठीक है, विदेश विभाग को अपने अधीन, और जो नेहरू जी थे उन्होंने विदेश विभाग को, मतलब जो विदेशी मामले हैं वो खुद देखते थे, इसको जो है अपने अधीन रखा था और पूर्वकालीन कोई विदेश मंत्री जो है नेहरू जी ने नियुक्त नहीं किया था। उनके समय कुछ समय के लिए जब नेहरू जी थे तब कुछ टाइम के लिए जो कृष्ण मेनन हैं ये विदेश मंत्री रहे थे। नेहरू जी को कृष्ण मेनन जी की योग्यता और उनके अनुभव पर जो है पूरा विश्वास था, इसीलिए समय समय पर जो है नेहरू जी है वो कृष्ण मेनन जी से इस मामले में जो है परामर्श ले लिया करते थे। इंदिरा गांधी जी जो थी उनके साथ भी ऐसा ही था, उन्होंने भी समय समय पर विश्वसनीय व्यक्ति से, व्यक्तियों से जो है परामर्श लेना उचित समझा था। राष्ट्रीय SURAKSHA PARISHAD से जो है उन्होंने परामर्श कभी नहीं लिया। प्रोफेसर के वी मिश्रा और के सुब्रमण्यम ने सबसे पहले राष्ट्रीय SURAKSHA PARISHAD के गठन की जो है बात की थी, पर इनके परामर्श पर जो है कोई विशेष ध्यान नहीं दिया गया था। क्यों नहीं दिया गया था? क्योंकि उसका एक कारण ये हो सकता है कि विदेश नीति के निर्माण में कोई एक व्यक्ति, जो भारत की विदेश नीति होती है उसके निर्माण में किसी एक व्यक्ति का हाथ नहीं होता, बल्कि पूरा का पूरा कैबिनेट जो है इसमें शामिल होता है, इसीलिए इन समितियों का जो है निर्माण नहीं किया गया। लेकिन बाद में अमेरिका विचार विमर्श समिति, अमेरिका में एक विचार विमर्श समिति है, इसी की तरह जो है SURAKSHA PARISHAD के निर्णय के संबंध में कैबिनेट ऑन पॉलिटिकल अफेयर, अफेयर ने जो है अपना सुझाव दिया था। जो कैबिनेट ऑन पॉलिटिकल अफेयर से इस समिति ने जो है, अ, राष्ट्रीय SURAKSHA PARISHAD के गठन का जो है सुझाव दिया था और इसी के आधार पर जो है राष्ट्रीय SURAKSHA PARISHAD के निर्माण की जो प्रक्रिया है वो आगे बढ़ी थी। वैसे भारतीय वैदेशिक विभाग के विशेषज्ञ थे जे बंदोपाध्याय, इनकी बुक है, बुक आप अच्छे से नोट डाउन कर लीजिएगा, making of India's foreign policy, ठीक है, ये इनका बुक है। इस बुक के अंतर्गत इन्होंने अमेरिकी प्रारूप के आधार पर भारत के लिए विदेश नीति परिषद के निर्माण पर जो है अपना सुझाव दिया था, पर इनकी बातों को भी जो है अनसुना कर दिया गया था, क्योंकि भारत में विदेश नीति का जो निर्माण है इसको करने वाले जो है तंत्र पहले से ही विद्यमान थे।
राष्ट्रीय SURAKSHA PARISHAD की जो मांग है, ठीक है, इसकी निर्माण का जो मांग है वो लंबे समय से जो राजनीतिक दल है इनके द्वारा किया जा रहा था, क्योंकि जो राजनीतिक दल है वो जानते थे कि राष्ट्रीय SURAKSHA PARISHAD ही राष्ट्र की सुरक्षा के विषय में और विदेश नीति के निर्माण के संबंध में जो है व्यापक सुझाव दे सकती है। नरसिम्हा राव का जो शासनकाल था तो उस टाइम पे इन्होंने इससे संबंधित राष्ट्रीय SURAKSHA PARISHAD से संबंधित जो अधिनियम है वो पारित कराया था और जो अटल बिहारी वाजपेयी जी थे इन्होंने अपने शासनकाल में 1998 में जो है राष्ट्रीय SURAKSHA PARISHAD का जो है इन्होंने गठन किया था। जो राष्ट्रीय SURAKSHA PARISHAD होता है इसके जो अध्यक्ष है वो प्रधानमंत्री जी होते हैं और योजना आयोग के उपाध्यक्ष, विदेश मंत्री, रक्षा मंत्री, गृह मंत्री और वित्त मंत्री जो है इसके सदस्य होते हैं। इस परिषद के अंतर्गत रक्षा क्षेत्र के जो विशेषज्ञ हैं, रक्षा मंत्री के सलाहकार, विदेश सेवा के सेवानिवृत्त और अनुभवी पदाधिकारी, शिक्षाविद, सेना के प्रमुख विशेषज्ञ और अनुभवी व वरिष्ठ नौकरशाह को जो है इसमें शामिल किया जाता है। मंत्रियों के राजनीतिज्ञ होने और समय समय अभाव के कारण राष्ट्रीय सुरक्षा संबंधी विषयों पर गहराई से जो है विचार करने का उनके पास समय नहीं होता। जो हमारे मंत्रीगण होते हैं वो जो है किसी एक टॉपिक पे, किसी एक विषय पर जो है विशेषज्ञ नहीं होते हैं। इसके अलावा उनके पास समय की जो है कमी होती है, जिस वजह से इन सारे विषयों पर जो है वो गहराई से विचार नहीं कर पाते, उनको जो है टाइम नहीं मिल पाता। इसीलिए स्ट्रेटेजिक कोर ग्रुप को भी इसमें शामिल किया जाता है। इसके अंतर्गत जो तीनों सेनाएं, थल, जल, वायु सेना के जो प्रमुख है, ठीक है, इनके प्रमुख तथा विभिन्न विभागों के सचिव और इंटेलिजेंस ब्यूरो के प्रमुख को इसमें शामिल किया जाता है और ये सभी लोग मिलजुल कर राष्ट्रीय विषय पर जो है विचार विमर्श करते हैं। राष्ट्रीय SURAKSHA PARISHAD के लिए एक सचिवालय की ज़रूरत होती है। भारत सरकार ने संयुक्त गुप्तचर समिति, जो संयुक्त गुप्तचर समिति है, इसी को राष्ट्रीय SURAKSHA PARISHAD के सचिवालय के रूप में जो है दोहरा उत्तरदायित्व प्रदान किया। राष्ट्रीय SURAKSHA PARISHAD के लिए कर्मचारी और पदाधिकारी की ज़रूरत होती है, जो नीति के निर्धारण में प्रधानमंत्री के परामर्श के आधार पर सभी जो अभिकरण होते हैं इनके साथ समन्वय कर सके। वर्तमान में प्रधानमंत्री के ही जो प्रधान सचिव होते हैं उन्हें राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में जो है प्रधानमंत्री के बदले।
सलाहकार के रूप में जो प्रधानमंत्री है उनको परामर्श देने के लिए जो है नियुक्त किया जाता है और वही सभी कार्य जो है कार्यों का संपादन करते हैं। उन्नीस सौ अट्ठानवे में एक राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बोर्ड की भी स्थापना की गई थी और इसके अंतर्गत जो सलाहकार बोर्ड है इसके अंतर्गत सत्ताईस सदस्यों की एक निकाय भी निर्मित की गई, जिसमें अनुभवी शिक्षाविद, पत्रकार, रक्षा विश्लेषक और विशिष्ट व्यक्तियों को रखा गया। इस बोर्ड का गठन जो है जे एन दीक्षित और के एन सुब्रमण्यम जैसे जो अनुभवी लोग थे और नीति विशेषज्ञ लोगों के द्वारा जो है किया गया था। प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के समय में राष्ट्रीय SURAKSHA PARISHAD की अध्यक्षता प्रधानमंत्री के बदले उनके जो प्रधान सचिव है वो करते थे। सबसे पहले राष्ट्रीय सुरक्षा जो सलाहकार बोर्ड है उनको परमाणु सिद्धांत से संबंधित एक ढांचे के निर्माण का जो है दायित्व सौंपा गया था और इसी के आधार पर उन्नीस सौ निन्यानवे में परमाणु सिद्धांत के संबंध में घोषणा की गई थी। राष्ट्रीय SURAKSHA PARISHAD की स्थापना विभिन्न राजनीतिक जो दल है और संसद के सदस्यों की मांग पर की गई थी। इसके निर्माण के पीछे जो हमारे प्रधानमंत्री जी हैं, ठीक है, उस टाइम पे जो प्रधानमंत्री जी थे उनकी कोई अच्छी खासी इच्छा नहीं देखी गई थी। इस परिषद का सद्भावना के आधार पर उपयोग नहीं होता, ठीक है, क्योंकि उनकी इच्छा नहीं थी, इसलिए ये जो सुरक्षा सलाहकार परिषद है इसका जो है अच्छे से जितना उपयोग होना चाहिए उतना नहीं होता। इसकी जो बैठक है वो नियमित रूप से नहीं होती। जब कारगिल युद्ध हुआ था, ठीक है, तो उस समय पर कारगिल समस्या पर विचार करने के लिए 8 जून 1999 को इसकी प्रथम बैठक बुलाई गई थी और कारगिल युद्ध के बाद विदेश नीति से संबंधित अनेक विषय जैसे फिजी द्वीप में सैनिक शासन की स्थापना, श्रीलंका की जातीय समस्या आदि पर कैबिनेट की जो सुरक्षा संबंधी कमेटी है इसी ने अपना निर्णय लिया, पर राष्ट्रीय SURAKSHA PARISHAD की सभा जो है नहीं बुलाई गई थी। 1999 के बाद सीधे 2002 के अक्टूबर महीने में राष्ट्रीय सुरक्षा की परिषद जो है, राष्ट्रीय SURAKSHA PARISHAD की बैठक बुलाई गई, जिसका उद्देश्य कश्मीर में चुनाव के बाद की स्थिति पर विचार करना था। इससे स्पष्ट होता है कि जो ये परिषद है, राष्ट्रीय SURAKSHA PARISHAD, ये अस्तित्व में तो ज़रूर है पर इसका उपयोग जो है जैसा होना चाहिए वैसा नहीं होता, भरपूर इसका उपयोग जो है नहीं हो पाता है। तो कहीं ना कहीं ये जो है इसकी कमी है, ठीक है। हेलो फ्रेंड्स, मैं ज्योति हूँ और आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल EXAM Here पे स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सबको पता है, हम MPSC 1 India and the world, Bharat aur vishv, जो IGNOU MA second year political science की बुक है, इस बुक को कवर कर रहे थे। इस बुक के तीन चैप्टर मैंने आपको करवा दिए हैं। हम फोर्थ चैप्टर कवर कर रहे थे, जिसके दो पार्ट मैंने जो है आप लोगों के लिए अपलोड कर दिया है। अगर आपने मेरी वो वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ से आप मेरी उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो हमारा जो फोर्थ चैप्टर है वो है भारतीय विदेश नीति का निर्णय करने वाले निकाय। आज की इस वीडियो में हम वैदेशिक नीति के निर्माण में जो हमारा पीएमओ है, प्रधानमंत्री कार्यालय है, इसकी क्या भूमिका है, इसके बारे में बातचीत करेंगे। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं हम आज की अपनी ये वीडियो। जैसा कि हम सबको पता है कि भारत में आज़ादी के बाद जो है संसदात्मक शासन व्यवस्था को अपनाया गया था और इसके अंतर्गत क्या होता है, इसके अंतर्गत जो प्रधानमंत्री जी होते हैं उनका व्यापक महत्व होता है, इसीलिए इसे प्रधानमंत्री शासन प्रणाली भी कहा जाता है, क्योंकि जो प्रधानमंत्री जी होते हैं वो कार्यपालिका का वास्तविक प्रधान होता है और सारा मंत्रिमंडल, जितने भी मंत्री होते हैं सबको प्रधानमंत्री के निर्देश अनुसार ही कार्य करने होते हैं। इसीलिए भी विदेश नीति के निर्माण और निर्धारण में प्रधानमंत्री का कार्यालय सक्षम और बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। अब प्रधानमंत्री कार्यालय में क्या काम किया जाता है, कैसे मामलों को निपटाया जाता है, तो प्रधानमंत्री के कार्यालय में ऐसे मामलों को निपटाया जाता है जिनका संबंध भारत की सुरक्षा, विदेश नीति के लक्ष्य अथवा आर्थिक विकास से संबंधित समस्या या राष्ट्रीय सम्मान से संबंधित हो। प्रधानमंत्री के समय स्वतंत्र रूप से जो प्रधानमंत्री हमारे पहले प्रथम प्रथम प्रधानमंत्री थे भारत के, जो कि नेहरू जी थे, उनके समय स्वतंत्र रूप से प्रधानमंत्री का कोई सचिवालय नहीं था। क्यों नहीं था? क्योंकि विदेश नीति से संबंधित जितने भी निर्णय लेते लेने होते थे वो प्रधानमंत्री स्वयं लेते थे, क्योंकि जो विदेश नीति थी, विदेश नीति के निर्माण में जो है नेहरू जी बहुत ज़्यादा सक्षम थे, इसीलिए जो विदेशी विभाग है वो अपने पास ही रखते थे। परंतु जो लाल बहादुर शास्त्री जी है उनके साथ ऐसा नहीं था। उन्होंने उन्नीस सौ चौंसठ में प्रधानमंत्री सचिवालय की स्थापना की थी। वे वैदेशिक संबंध से पूर्ण रूपेण परिचित नहीं थे, इसलिए उन्होंने अपने शासनकाल में पूर्णकालिक विदेश मंत्री की भी नियुक्ति की थी, पर नेहरू जी ने ऐसा नहीं किया था। वे वरिष्ठ लोक सेवक एल के झा की क्षमता, योग्यता और अनुभव पर विश्वास करते हुए अपनी वैदेशिक नीति का संचालन करते थे। वैदेशिक नीति का निर्धारण और संचालन में इंदिरा गांधी अपने प्रधानमंत्रित्व काल में भी सक्षम रही। जो इंदिरा गांधी थी वो भी जो है वैदेशिक नीति निर्माण में बहुत ज़्यादा सक्षम थी। इसी कारण उनके समय में प्रधानमंत्री का कार्यालय वैदेशिक नीति के निर्धारण में बहुत ही सक्रिय था। जो पीएमओ था इंदिरा गांधी के टाइम पे, वो वैदेशिक नीति के निर्माण और निर्धारण में बहुत ज़्यादा सक्रिय था। उन्नीस सौ सड़सठ से सत्तर तक तो उन्होंने खुद ही विदेश विभाग का संचालन किया था। जो गांधी जी थी, इंदिरा गांधी जी, उन्होंने 1967 टू 1970 तक जो विदेश विभाग है उसका संचालन खुद किया था। पर उनके पास क्या था, काम बहुत ज़्यादा थे। इसी कारण समय समय पर विदेश मंत्री की नियुक्ति उनको करना पड़ा। पर विदेश मंत्री को खुद अपने सलाहकार, जो गांधी जी थी, इंदिरा गांधी जी, वो विदेश मंत्री को अपने एक सलाहकार के रूप में रखती थी। इंदिरा गांधी के समय में भारत की वैदेशिक नीति बहुत ही कुशल और सक्षम रही। उन्होंने एक तरफ सोवियत रूस से दोस्ती की तो दूसरी ओर पाकिस्तान को बांग्लादेश के युद्ध के दौरान 1971 में सबक सिखाया। जब बांग्लादेश के लिए लड़ाई हुई थी उन नाइनटीन सेवेंटी वन में इंडिया के साथ पाकिस्तान का, तब इंडिया की जीत हुई थी और इंडिया की वजह से ही 1971 में जो बांग्लादेश है वो अस्तित्व में आया था। ठीक है, तो इसी दौरान जो है पाकिस्तान को इंदिरा गांधी ने सबक सिखाया था। उनके परामर्शदाता के रूप में पी एन हक्सर और डी पी धर जैसे विशेषज्ञ परामर्शदाता थे। इंदिरा गांधी के टाइम पे परामर्शदाता विदेश नीति से रिलेटेड कौन थे? उनके पी एन हक्सर और डी पी धर। उन्होंने विदेश नीति की योजना खुद बनाई थी। जो गांधी जी थी, इंदिरा गांधी जी, उन्होंने विदेश नीति की जो का जो निर्माण है खुद किया था। 1971 में जब बांग्लादेश संकट गहराया तो क्या हुआ, तो इंदिरा गांधी जी जो थी उन्होंने विदेशी भ्रमण, अलग-अलग देशों का भ्रमण किया और जो शक्तिशाली राष्ट्र थे उनसे जो है बातचीत की और पाकिस्तान के साथ युद्ध की योजना बनाई और सफलता पाई। बांग्लादेश के उदय के बाद इंदिरा गांधी ने 1972 में पाकिस्तान के साथ समझौता करके भारतीय विदेश नीति को सफलता की चोटी पर पहुंचाया। इस युद्ध के दौरान किया गया शिमला समझौता। बांग्लादेश को लेकर भारत और पाकिस्तान के बीच जब युद्ध हुआ था, उस युद्ध के बाद कौन सा समझौता किया गया था? शिमला समझौता। ये आपको याद रहना चाहिए। शिमला समझौता किया गया था और ये समझौता आज भी पाकिस्तान के गले की हड्डी बना हुआ है। प्रधानमंत्री कार्यालय में सचिव के अतिरिक्त अनेक संयुक्त सचिव होते हैं। उप सचिव और विभिन्न प्रकार के पदाधिकारीगण भी पीएमओ कार्यालय में होते हैं, जो विभिन्न विषयों से संबंधित कार्य का संपादन करते हैं और परामर्श देते हैं प्रधानमंत्री जी को। प्रधानमंत्री के ऑफिस में जितने भी कार्य के करने वाले सदस्य हैं वो सारे अपने अपने फील्ड में विशेषज्ञ होते हैं और अच्छे से अपने कार्यों का संपादन करते हैं। ज़रूरत पड़ने पर प्रधानमंत्री को जो है विदेश नीति से संबंधित जो परामर्श देने होते हैं वो भी देते हैं।
जब भारत में एनडीए की सरकार बनी तो उस समय प्रधानमंत्री का कार्यालय शक्ति का प्रमुख केंद्र बन गया। प्रधानमंत्री के राष्ट्रीय सलाहकार को सामान्य वैदेशिक नीति के निर्माण में महत्व नहीं दिया जाता। जो प्रधानमंत्री के राष्ट्रीय सलाहकार जो होते हैं उनको विदेश नीति के निर्माण में उतना महत्व नहीं दिया जाता और उनसे किसी भी विषय में परामर्श नहीं लिया जाता, क्योंकि ये कार्य प्रधानमंत्री, विदेश मंत्री, विदेश सचिव के अधिकार का क्षेत्र होता है। पर एनडीए की सरकार में क्या हुआ था, जब वाजपेयी जी प्रधानमंत्री बने थे तब उन्होंने प्रथम बार ऐसा किया कि उनके जो प्रधान सचिव थे ब्रजेश मिश्र, उनको विदेश नीति संबंधित विभिन्न समस्याओं पर विचार विमर्श उन्होंने किया था। साथ ही अनेक अवसरों पर वैदेशिक नीति और लोक नीति से संबंधित नीति के निर्धारण में निर्णय भी लिया और उसे प्रकाशित भी किया। जो ब्रजेश मिश्र थे उन्होंने कई बार विदेश नीति से संबंधित जो निर्णय लेते लेने होते थे उन्होंने लिया। लोक नीति से संबंधित जितने भी निर्णय का निर्धारण करना था वो सब कुछ विजेश ब्रजेश मिश्रा जो थे उन्होंने किया। तथा विदेश की यात्रा के क्रम में उन्होंने भविष्य में होने वाले वैदेशिक नीति के संबंध में वैदेशिक नीति संबंधित निर्णय और तथ्यों की ओर इशारा किया। 2003 में ब्रजेश मिश्रा ने क्या किया, 2003 के मई के महीने में उन्होंने अमेरिका में यहूदी सभा, जो यहूदी सभा है उसको संबोधित करते हुए इजराइल की तरफ इशारा किया और आतंकवाद की समस्या के समाधान के लिए अमेरिका और इजराइल को साथ मिलकर कोई ठोस कदम उठाने चाहिए, इस बात का जो है संकेत दिया था। ब्रजेश मिश्रा के इस भाषण से मीडिया वालों को प्रतिक्रिया व्यक्त करने का अवसर मिला और इससे ये स्पष्ट होने लगा कि जो ब्रजेश मिश्र है राष्ट्रीय सलाहकार ही नहीं है बल्कि खुद राष्ट्रीय SURAKSHA PARISHAD बन गए हैं और उनका पद विदेश मंत्री से भी ऊंचा हो गया था। इन तथ्यों से पता चलता है कि भारतीय संसदात्मक लोकतांत्रिक व्यवस्था के अंतर्गत प्रधानमंत्री कार्यालय वास्तविक कार्यपालिका के रूप में आंतरिक और विदेशी नीति का संचालन का हृदय स्थल होता है। इसीलिए वैदेशिक नीति के संचालन में प्रधानमंत्री कार्यालय की भूमिका जो है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। तो ये हमारा टॉपिक आज का यहीं पर समाप्त होता है। आई होप फ्रेंड्स आपको समझ में आ गया होगा। कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आप सबको वहीं पर रिप्लाई दे दूंगी। ये हमारा जो थर्ड पार्ट है इस वाले चैप्टर का, फोर्थ चैप्टर का, वो ख़त्म होता है। बाकी दो वीडियोस इसकी और आएंगी। अगर आपने मेरी पहली वाली वीडियोस को नहीं देखा है तो उसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहाँ से मेरी उन वीडियोस को देख सकते हैं।
वो दो वीडियो देखेंगे, फिर ये वाला देखेंगे तो आपको जो चैप्टर है अच्छे से समझ में आ जाएगा, चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाएगी। और आपने मेरी वीडियो यहाँ तक देखी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.